Bheege Hont Tere, प्यासा दिल मेरा।
हाय फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे साल 2004 में आई Hindi erotic romantic thriller film Murder को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। फिल्म Murder रिलीज हुई थी 2 अप्रैल 2004 में। फिल्म को डायरेक्ट किया था अनुराग बासु ने और प्रोड्यूस किया था मुकेश भट्ट और Mahesh Bhatt ने। फिल्म के मुख्य कलाकार थे Emraan Hashmi, Ashmit Patel, Mallika Sherawat, कश्मीरा शाह, क्रिश चावला इत्यादि। फिल्म में म्यूजिक दिया था अनु मलिक ने। 2 घंटे 10 मिनट की इस फिल्म को आईएमडीबी पर 5.4 आउट ऑफ 10 रेटिंग मिली थी। फिल्म Murder में कुल 5 गाने थे। फिल्म के गानों के लिरिक्स लिखे थे सैयद और राहत इंदौरी ने।
दिल को हजार बार रोका रोका रोका, दिल को हजार बार टोका टोका टोका।
गानों को अपनी मधुर आवाज से सजाया था सोनू निगम, अनुराधा पौडवाल, कुणाल गांजावाला, अलीशा चिन्नोय और आमिर जमाल ने। फिल्म के सभी गाने दर्शकों द्वारा काफी पसंद किए गए थे।
जिंदगी इस तरह से लगने लगी।
लेकिन फिल्म का एक गाना जो कि रिलीज होते ही काफी पॉपुलर और सुपरहिट हुआ था, गाना था
Bheege Hont Tere, प्यासा दिल मेरा।
ये गाना आज भी लोगों द्वारा पसंद किया जाता है। इस फिल्म के लगभग 22 लाख म्यूजिक एल्बम्स बेचे गए थे, जिसके कारण फिल्म Murder का म्यूजिक एल्बम साल 2000 का चौथा सबसे ज्यादा बिकने वाला म्यूजिक एल्बम साबित हुआ था। इस फिल्म का कुल बजट था 5 करोड़ रुपए और फिल्म ने इंडिया में कमाई की थी 15 करोड़ रुपए की और वर्ल्ड वाइड कलेक्शन किया था 22 करोड़ उनचास लाख रुपए का। ये फिल्म सुपरहिट साबित हुई थी। फिल्म का गाना Bheege Hont Tere के लिए कुणाल गांजावाला को बेस्ट प्लेबैक सिंगर और R D Burman new music talent का फिल्म फेयर अवार्ड मिला था। फिल्म में मुख्य नायिका की भूमिका के लिए सबसे पहले तारा शर्मा को साइन किया गया था, लेकिन फिल्म में काफी ज्यादा न्यूड और बोल्ड सीन्स होने की वजह से तारा शर्मा ने फिल्म में काम करने से इनकार कर दिया और फिर ये रोल Mallika Sherawat को दिया गया। फिल्म Murder साल 2002 में आई एक अमेरिकन फिल्म अनफेथफुल की रीमेक थी। फिल्म Murder Emraan Hashmi की दूसरी फिल्म थी। Emraan Hashmi की बॉलीवुड में पहली फिल्म थी फुटपाथ, जो रिलीज हुई थी 2003 में और फिल्म फुटपाथ से Emraan Hashmi ने बॉलीवुड में डेब्यू किया था, लेकिन ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास कमाल नहीं कर पाई थी। हालांकि फिल्मों में एक्टिंग से पहले Emraan Hashmi ने फिल्म राज में असिस्टेंट डायरेक्टर का काम किया था। राज फिल्म को डायरेक्ट किया था विक्रम भट्ट ने और फिल्म फुटपाथ को भी विक्रम भट्ट ने ही डायरेक्ट किया था। Emraan Hashmi की फिल्म फुटपाथ फ्लॉप होने के बाद Murder Emraan Hashmi के करियर की एक टर्निंग पॉइंट फिल्म साबित हुई और इमरान द्वारा निभाए गए इरोटिक सीन्स की वजह से काफी सुर्खियों में भी थी।
इस फिल्म के बाद Emraan Hashmi को एक सीरियल किसर का टैग मिल गया था और वो इस टैग के साथ पूरी बॉलीवुड इंडस्ट्री में काफी फेमस हो गए थे। करण जौहर के शो कॉफी विद करण में Emraan Hashmi ने बताया था कि Mallika Sherawat के साथ फिल्म Murder में किसिंग सीन उनके करियर का सबसे ज्यादा बुरा सीन था। इमरान ने इसके बाद यह तक कहा कि Mallika Sherawat से ज्यादा अच्छा किस मल्लिका की फिल्म हिस के सांप ने किया था और इमरान की इस बात के बाद Mallika Sherawat और Emraan Hashmi में काफी कहासुनी भी हुई थी। फिल्म Murder ने जहां Emraan Hashmi को एक सीरियल किसर का टैग दिया, वहीं Mallika Sherawat को एक बोल्ड एक्ट्रेस का भी टैग दिया था। इस फिल्म को कई लोगों द्वारा नापसंद किया गया और फिल्म की कड़ी निंदा भी की गई थी, वहीं ज्यादातर लोगों द्वारा पसंद भी की गई। फिल्म Murder के एक बोल्ड सीन के लिए Mallika Sherawat की बॉडी लेवल का भी इस्तेमाल किया गया था, क्योंकि वो सीन इतना ज्यादा बोल्ड था कि मल्लिका ने उस सीन को करने से मना कर दिया, क्योंकि मल्लिका का कहना था कि वो इस फिल्म में ऑलरेडी काफी सारे बोल्ड सीन्स दे चुकी हैं। फिल्म Murder में अमीषा पटेल के भाई अश्मित पटेल भी नजर आए थे, लेकिन फिल्म में अश्मित पटेल की खुद की आवाज नहीं थी, बल्कि उनकी रियल आवाज की जगह एक प्रोफेशनलिस्ट डब आर्टिस्ट के द्वारा डबिंग कराई गई थी। इस फिल्म में मल्लिका द्वारा जो भी बोल्ड सीन्स और न्यूड सीन्स दिए गए हैं, वो सभी सीन्स Mallika Sherawat के साथ ओरिजिनली शूट किए गए हैं, सिर्फ एक सीन को छोड़कर जहां मल्लिका को टॉपलेस दिखाया गया है। इस फिल्म का एक गाना जाना जाने जाना एक बांग्लादेशी बैंड के सॉन्ग से इंस्पायर्ड था और जब उस बैंड का मालिक इस फिल्म के मेकर से मिला और बात की, तब फिर फिल्म से इस गाने को हटाना पड़ा। साथ ही इस बांग्लादेशी बैंड ने अपने बिजनेस को खराब करने के लिए फिल्म Murder के मेकर्स पर आरोप लगाया और उनसे मुआवजा भी मांगा, लेकिन Mahesh Bhatt ने इन सभी आरोपों को गलत बताते हुए मुआवजा देने से इनकार कर दिया और बताया कि उन्होंने फिल्म के दो गाने कहो ना कहो और जाना जाने जाना के कॉपीराइट्स को पाकिस्तानी सिंगर हमीर जमाल से खरीदा है। Murder फिल्म की सफलता के बाद इस फिल्म के सीक्वल Murder 2 और Murder 3 को भी रिलीज किया गया। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि मेरे हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।